गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं SK VERMA और आज की वीडियो में हम बात करेंगे स्क्रीन पर दिखाई दे रहे समरूपता के इस प्रश्न के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न है, यदि त्रिभुज एबीसी समरूप है त्रिभुज डीईएफ के और इनके क्षेत्रफल क्रम से चौंसठ वर्ग सेमी और 121 वर्ग सेमी है, यदि ईएफ का मान जो है 15.4 सेमी है वो तो बीसी का मान ज्ञात कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस प्रश्न का सॉल्यूशन। तो डियर स्टूडेंट, सॉल्यूशन देखिए, आपके सामने स्क्रीन पर सॉल्यूशन दिखाई दे रहा है, इसे समझते हैं। हमें दिया हुआ था, सबसे पहले मैं चूंकि के अंदर लिख रहा हूँ, देखिए कि चूंकि हमें दिया हुआ है त्रिभुज एबीसी जो है वो समरूप है त्रिभुज डीईएफ के, और ये डायग्राम है हमारे पास, त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज डीईएफ आपस में क्या है, समरूप दिए हुए हैं। समरूप का मतलब है भुजाएं समानुपाती है। तो चलिए, हमें एरिया दिया हुआ है, एरिया एबीसी मतलब एबीसी का क्षेत्रफल दिया हुआ है चौंसठ, मतलब एबीसी का क्षेत्रफल इसका दिया हुआ है चौंसठ वर्ग सेमी। और दूसरे डीईएफ का क्षेत्रफल देखते हैं, area DEF, area DEF दिया हुआ है 121 वर्ग सेमी, 121 वर्ग सेमी इसका एरिया दिया हुआ है। चलिए ईएफ का मान देखते हैं। ईएफ का मान हमें दिया हुआ है 15.4 सेमी और डी बी सी का मान निकालना है। तो ईएफ का मान दिया हुआ है 15.4 सेमी और बी सी का मान हमें निकालना है। तो आपको बता देते हैं स्टूडेंट, त्रिभुज समरूप दिए हुए हैं और जब भी समरूप त्रिभुज होते हैं तो समरूप त्रिभुजों में क्षेत्रफल का जो अनुपात होता है उनकी भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। मतलब त्रिभुज के क्षेत्रफलों का जो अनुपात होगा उनकी भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। मतलब एरिया एबीसी बटा एरिया डीईएफ, इसका मतलब हुआ त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बटा में त्रिभुज डीईएफ का क्षेत्रफल इक्वल होगा किसके, भुजाओं के वर्गों के अनुपात के। मतलब बीसी का वर्ग, देखिए भुजा समानुपाती कैसे लेनी है, अगर इसकी बी से भुजा ले रहे हैं तो इसकी ई एफ भुजा लेंगे, ये नहीं कि इसकी बी सी भुजा ले ली तो आप इसकी डी एफ को ये ऐसे भुजा ले लो, नहीं। तो भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है, तो बी सी का जो वर्ग होगा वही वर्ग ई एफ का वर्ग होगा। तो चलिए देखिए, ए बी सी का मान चौंसठ, डी ई एफ का मान एक सौ इक्कीस, बी सी स्क्वायर और बट्टा में ई एफ का मान हमें दिया हुआ है पंद्रह पॉइंट चार की स्क्वायर। तो अब इसको सॉल्यूशन करते हैं। देखिए क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ, बी सी स्क्वायर को बी सी और पंद्रह पॉइंट चार दोनों के ऊपर स्क्वायर है तो होल स्क्वायर में कन्वर्ट कर सकता हूँ। स्क्वायर हटा दें, इधर जाके क्या बनेगा, रूट बनेगा। बी सी बटा पंद्रह पॉइंट चार का मान अंडर रूट चौंसठ बटा एक सौ इक्कीस, तो चौंसठ का कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, और एक सौ इक्कीस का कितना आ जाएगा, ग्यारह।
देखिए दोबारा से, यहाँ रूट चौंसठ रूट चौंसठ बटा में कितना है? एक सौ इक्कीस तो चौंसठ का कितना, एक सौ इक्कीस, चौंसठ का कितना होगा? आठ आठ की स्क्वायर चौंसठ, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस। चलिए ये आ गया हमारे पास। अब वज्र गुणा करते हैं, या ये भाग में या पंद्रह पॉइंट चार इधर आगे गुणा में आ जाएगा, गुणा में आ जाएगा, देखिए गुणा में आ गया। अब इसकी कटिंग कर लीजिए, ग्यारह का भाग दे रहे हैं पंद्रह पॉइंट चार में, ग्यारह ग्यारह और चार बज गया ग्यारह चौके चौवालीस, एक पॉइंट चार आ गया, और चौदह आठ एक सौ बारह और एक के बाद पॉइंट लगा दें एक ग्यारह पॉइंट दो, तो बी सी का मान कितना आ गया? ग्यारह पॉइंट दो सेमी। तो डियर स्टूडेंट आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये लो आपके सामने ये दिखाई दे रहा है पूरा सॉल्यूशन। तो ठीक है स्टूडेंट, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नए पर्सन के साथ फिर मिलेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए, साथ ही शेयर कीजिए और अदर फ्रेंड्स को भी बताइए। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।